ग्यान दे ट्रेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे भगवान परशुराम के जीवन से जुड़ी हुई कुछ रोचक बाते हैं हिंदू पंचान के अनुसार बैशाक मास के सुकल पक्ष की तृत्या धिदिको भगवान परशुराम की जैन्ती मनाई जाती है धर्म ग्रंतों के अनुसार इसी दिन भगवान विश्णू के आविशावतार परशुराम के जन्म गवा थे अज हम आपको भगवान परशुराम से संबंदित कुछ रोचक बाते बता रहे हैं उनके जो सिश्च थे वो थे भिश्णू माभायत के अनुसार महराजा सांतुनों के पुद्र भिश्ण ने भगवान परशुराम से ही अस्तर सस्त्र के विध्यापराद की थी एक वार भिश्ण कासी में होरे स्वेंबर्व से कासी राज के पुत्रियों अम्बा, अम्बिका और बालिका को अपने छोटे भाई विश्ट रविव को उठाए लाए थे तब अम्बा ने भिश्ण को बताया कि उन मुनिमन किसी और को अपना पती मान चुकी है तब भिश्ण ने उसे ससंबान चोह दिया लेकिन हरण कर लिये जाने पर उसने अम्बा को उसे कार कर दिया तब अम्बा भिश्ण के गुरू दोनाचार के पास कहुची और अपने उन्होंने वेथा सुनाई अम्बा की बासुनकर भिश्ण को उससे विवा करने के लिए कहा लेकिन रह्मचारी होने के कारण भिश्ण ने ऐसा करने से इंकार कर दिया तब परश्ण और भिश्ण यूद्ध हुआ और अंध में अपने पित्रों की बात मान कर भगवान परशुराम ने अपने अस्तर रखती है इस परकारिस युद्ध में ना किसी की हार हुई ना किसी की चीन अभी कैसे हुआ भगवान परशुराम का चन्द मरसी ब्रिगू के पुत्र विचक का विवा राजा गादे की पुत्री सत्यवती से हुआ था विवा के बाद सत्यवती ने अपने ससुर ब्रिगू से अपने वो अपनी माता के लिए पुत्र की याशना किया तब मरसी ब्रिगू ने सत्यवती को दो फल दिया और कहा किर्टु उस्तान के बाद तुम गुलर के विक्ष का जथा तुम्हारी माता पीपल के विक्ष का अलिंगन करने के बाद ये फ़ल खाले किन्तु सत्वेति उनकी माने भूल वस इस काम में गलती कर दी ये बाद महर सिभ्रिगु को पता चल गई तब उन्हें सत्वेति से कहा कि तुने गलत विक्ष का लिंगन किया है इसलिए तेरा कुत्र ब्राह्मन होने पर भी च्छत्रिय गुनवारा रहेगा और तेरी माता का पुत्र च्छत्रिय होने पर भी ब्राह्मनों की तरा चल करेगा तम सत्तेवती ने मारसी ब्रिगुर से परातना की कि मेरा पुत्र छत्रिय गुनोवरन ना हो बड़े ही मेरा पौत्र पुत्र का पुत्र ऐसा हो मजरी ब्रिगुर ने कहा कि ऐसा ही होगा कुछ समय बाद जम दगनी मुनी ने सत्तवती के गर्ब से जर्म लिया उनका आच्रन रिश्यों के समानी था इनका बिवार इनका से हुआ मुणी जम दगनी के चार उत्त हुए उनमें से परशुराम शोथे थे इस प्रकार एक भूल के कारण भगवान परशुराम का सुभव छट्रियों के समान था स्रिक्रिष्ण के परश्ताव का समर्थन किया था परशुराम में माभारत की युद्ध से पहले जब भगवान स्रिक्रिष्ण संदी का परश्ताव लेकर धिरतराष्ट के पास गया थे उस समय स्रीकृष्ण की बाद सुनने के लिए भगवान परशुराम भी उस सवा में उपस दिन थे परशुराम ने भी धित्राष्ट को स्रीकृष्ण की बाद मान लेनी के लिए गहा था शीराम सुनका कोई बिवाद नहीं हुआ था वो स्वामी तुलसी दास दौरा रचित राम सुरितमानस में वर्मन है कि भगवान स्रीराम ने स्वेंबर में दिश्र धनुस उठाया और प्रतिंचा चढ़ाते समय और तूट गया धनुस तूटने की आवाज सुनकर भगवान परशुराम भी होँआ पर आ गये था अपने आराते सिर्फ का धनुस टूटा हुए देकर रोधित हो गए थे और अहां उन्होंने श्रीराम और लक्ष्मन का विवाद दियुए था जबकि बालमिकी रमायन के अमसार सीता से विवाद के बाद जब श्रीराम पुरा अयुद्या लौट रहे थे तब परश्राम महाँ पर आये थे और उन्होंने श्रीराम से अपने धनुस पर बाद चढ़ाने के लिए कहा था शीराम ने बाद धूस पर चढ़ा कर छोड़ दिया था यह देखकर परशुराम को भगवान शीराम के वास्तरिक सो रूप का ग्यान हो गया और वे वहाँ से चले गए थी उन्हों ने अपनी माता का वद किया था एक और परशुराम की माता रेनुगा असनान करके आश्रम से लौट रही थी तब संयोंग से राजा चितरत भी वहाँ जल विहार कर गए थी राजा को देखकर रेनुगा के मन में विकार उत्पन हो गया था उसी अवस्ता में आश्रम पहुँच गए जम देखनी ने रेनुगा को देखकर उसके मन की बात जान ले थी और अपने पुत्र से माता का वद करने को कहा था किन्तों हो वस्त किसी ने उनकी आग्या के अपालन नहीं किया तब परशुराम ने बिना सुचे समझे अपने फरसे से उनका सर काट लिया था में देखकर मुनीं ने प्रसंड हुए और उनकी परशुराम से वर्दान मांगने को कुगा तब परशुराम ने अपनी माता को पुनाजवित करने और इस बात का ज्यान न रहे उनकी माता पुनाजवित हो गई एक दूसरी कहानी ये है कि संस्त्र अर्जुन के पास एक बार अले नुकाच गई थी और जब वहां से वापस आई थी तो जम्दगनी को बहुत दुस्सा आ गया था और फिर उन्होंने अपने पुत्तों सकात कहा था कि इनका सर काट ले एक मिसंद श्टेंडिंग थी उनको उसके बार एक बार मुहिस्मती देश का राजा कार्थेवेर अर्जुन युद्ध जीत का जम्दगनी मुनी के आश्रम से निकला तब वो थोड़ा आराम करने के लिए आश्रम में ही रुगा उसने देखा कामधेनु ने बड़ी सहचता पुर्म से पूरी सेना के लिए भूजन की वैवस्ता कर दिया तो कामधेनु के बचड़े को अपने साथ बलपुर्वक ले गया जब यह बात पर शुराम को पता चल पूरी है मैंने आपको शौर्ट में बता दिया कार्तिविर अर्जुन का वद का बदला उसके पुत्रों ने चंदगनी मुत्री का वद्द करके लिया चत्रियों के लीच करम देखकत भगवान परशुराम बहुत प्रोधित हुए और नोंने कार्तिविर अर्जुन के सभी पुत्रों का वद्द कर दिया जिन जिन चत्रिय राजाओं ने उनका साथ दिया था परशुराम ने उनका वी वद्द कर दिया इस प्रकार भगवान परशुराम 21 बार धर्टी को चत्रे विहीन कर दिये मावारत के अनुसार परशुराम का ये प्रोध देखकर महर्जी रिचिक ने साथ छात प्रकट होकर उन्हें इस खूर कर्म से रोका तब उन्होंने चत्रियों का सहार करना बंदि कर दिया और सारी प्रित्री ब्राह्मनों को दान कर दिये और स्वें महिंद प्रवत पर नि प्रिचे एक सूथ पुत्र के रूप में दिया एक बार जब प्रशुराम कर्ण की गोद में इस से रखकर सो रहे थे उसी से मैं कर्ण को एक घंपर कीड़े ने काट लिया गुरू की नीन में विग्ण नाये यह सोचकर कर्ण दर्द सहते रहे लेकिन उन्हें प्रशुराम को नीन से नहीं जगाया नीन से उठने पर जब प्रशुराम ने देखा तो यह समझ गये कि कर्ण सूथ पुत्र नहीं बल्कि छट्री है तब प्रोदित होकर प्रशुराम ने कर्ण को श्राब दिया कि मेरी सिखाई हुए सबस्तर विद्या कि जब तुमें सबसे अधिक आ वाल अवस्ता में परशुराम के माता पिता इन्हें राम कहकत्व करते थे जब राम कुछ बड़े हुए तो उन्हें पिता से वेदों का घ्यान प्राप्त किया और पिता के सामने धनुविद्या सीखने की इच्छप्र गट किया मरसी चम्दगनी ने उन्हें हिमाले पर ज दिलाने का निवेदन किया तब सीखने तपस्या कर रहे राम को असुरों का नास करने के लेगा राम ने बिना किसी अस्तर की सहायता से असुरों का नास कर दिया राम के इस प्राकरम को देखकर भगवान शिव ने अनिक अस्तर सस्त प्रदान किया इनी में से एक परशु भ ब्रह्म वैवर्त पुरान के रुसार एक बार परशुराम जब भगवान शिव के दर्सम करने के लास पूछे तो भगवान ध्यान में थे तब स्री गनेश ने परशुराम जी को भगवान शिव से मिलने नहीं दिया इस बात से पुरोज दुकर परशुराम जी ने फरसे से स्री गनेश पर वार कर दिया वो फरसा सुएं बगवान शिव ने परशुराम को दिया था स्री गनेश उस फरसे का वार खाली नहीं होने देना चाहते थे इसलिए हुने इस फरसे का वार अपने दाथ पर चेल लिया जिसके कारून का एक दाथ पूट लिया तब ही से उन्हें एक दंद कहा जाता है परशुराम के जो भाई थे उनके नाम में आपको बिदाता हूँ विशी, जम्दिक्नी और इंकवर की चार पूत्र थे दिल में से परशुराम सबसे छोटे थे बगवान परशुराम के तीन बड़े भाई थे जिनका नाम था रुकमवान, सुशेन वसू और विश्वा वसू था सबसे बड़ी बात यह कि परशुराम अमर है हिम्दु धर्म गर्णतों में कुछ महापूर्सों का वर्रयन है जिने आज भी अमर माना जाता है इन्हें अश्ट च्रिंजेवी भी कहा जाता है इन्हें से एक भगवान विश्व के आविशाबतार परशुराम भी है अभी जानकारी जमने दिहीं है कि कौन-कौन अमर है तो हम आपको बता देते हैं कि कौन-कौन से लोग अमर है अस्वत हमा, राजा बली, महर्सी वीद्व्यास, हनुमान, विवीशन, किर्पाचर, भगवान परशुराम, ततारसी मारकंडे, अमर है ऐसे मानित आए कि बगवान परशुराम वर्तमान समय भी, वर्तमान समय भी कहीं तपस्या में लीग है तो धन्यवाद, आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटी दिशे, धन्यवाद